SSC GD constable भर्ती 2018 यदि आप इसमें मेडिकल में फिट हुए बैठे हैं तो आप सभी के लिए बड़ी खबर है SSC GD second list अब आगे क्या होगा। जी हाँ दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का इसी चैनल पर। आपको बताएंगे गाइस SSC GD constable 2018 की जो सेकंड लिस्ट है इसके बारे में एक बड़ी अपडेट्स आ रही है। सेकंड लिस्ट के बारे में कि क्या सेकंड लिस्ट और कब से और कब तक आने के पूरे पूरे चांस है, यानी कि कब तक आएगी आपकी सेकंड लिस्ट और एसएससी ने क्या कहा है, यानी कि एक एक करके आपको पूरी डिटेल में जानकारी बताएंगे। इसलिए गाइस आपसे मेरा विनम्र निवेदन है कि कृपया वीडियो के अंत तक बने रहना ताकि पूरी पूरी जानकारी आपको मिल सके। तो गाइस I hope आप वीडियो के अंत तक बने रहेंगे और वीडियो को अंत में आपको एक महत्वपूर्ण टिप्स दी जाएगी ताकि फ्रेंड्स आपके फ्यूचर में कोई भी प्रॉब्लम ना हो। तो गाइस आज के इस वीडियो में आज अंत तक बने रहना ताकि पूरी पूरी जानकारी आपको मिल सके। तो चलिए टाइम ना बर्बाद करते हुए फ्रेंड्स आगे इस वीडियो के मेन पॉइंट्स पर चलते हैं। तो SSC gd भर्ती 2018 के आवेदकों का कहना है कि यह भर्ती उनके लिए अंतिम चांस है। अब ये फ्रेंड्स अंतिम चांस कैसे है आप सोच रहे होंगे, तो देखिए अंतिम चांस ऐसे है क्योंकि अगर वह इस भर्ती में सिलेक्ट नहीं होते हैं तो उनका कहीं सिलेक्शन नहीं होगा, क्योंकि वह ओवर एज हो चुके हैं। बहुत से युवा ऐसे हैं जिनके पास दूसरा मौका ही नहीं है क्योंकि उनकी आयु सीमा निकल चुकी है। अगर इस स्थिति में केंद्र सरकार मौजूदा पदों में ही पच्चीस हज़ार नए पद सृजित कर देती है तो सभी मेडिकल पास आवेदकों को नौकरी मिल सकती है। यह गाइस मेरा कहना नहीं है, बल्कि यह पैरामिलिट्री फोर्स एसोसिएशन के महासचिव रणवीर सर का कहना है। देखिए फिर आगे क्या कहते हैं वह। खास बात है कि केंद्रीय सुरक्षा बलों में इस समय एक लाख से ज़्यादा पद खाली पड़े हैं। और फिर आगे कहते हैं कि रणबीर सिंह ने केंद्र सरकार को चेताते हुए कहा है कि अगर सभी मेडिकल फिट युवाओं को नियुक्ति नहीं दी जाती है तो उनके कई वर्षों की मेहनत बेकार चली जाएगी। हंड्रेड परसेंट सही है, हंड्रेड परसेंट सही है कि कई वर्षों की मेहनत बेकार चली जाएगी। तीन वर्षों से एसएससी से आस लगाए बैठे थे कि अब आएगा रिजल्ट, अब आएगा रिजल्ट, मेरा सपना साकार होगा, वर्दी पाने का जुनून पूरा होगा, लेकिन वो सब सपना उनका चकनाचूर कर दिया है एसएससी ने। एसएससी ने हम सभी के साथ विश्वासघात किया है, एसएससी ने हम सभी के साथ अन्याय किया है और इस अन्याय को अब सहन नहीं करना है। रणबीर सिंह भी हमारे साथ रहेंगे और यदि आप सभी का साथ मिलेगा तो गाइस हम बहुत बड़ा कर सकते हैं। आप वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में ये कमेंट ज़रूर करिएगा कि क्या आप सभी लोग हमारे साथ हैं अपने इस भविष्य को संवारने के लिए। अगर गाइस हम आज इस मुद्दे पर नहीं उठाएंगे जवाब, आज इस मुद्दे पर कदम नहीं उठाएंगे तो गाइस आने वाले फ्रेंड्स हर पीढ़ी में हर स्टूडेंट्स तक यही होगा, एसएससी हर स्टूडेंट्स के साथ यही करेगी। क्योंकि गाइस आपको बता दें कि जब पद थे साठ हज़ार, उसमें से केवल और केवल चौवन हज़ार को ही सिलेक्ट क्यों किया गया?
और सेकंड लिस्ट की बात की जाए कि सेकंड लिस्ट आएगी या नहीं, तो ये तो कंफर्म है कि हंड्रेड परसेंट है कि आएगी, हंड्रेड परसेंट है कि सेकंड लिस्ट आएगी, लेकिन आएगी तो उसकी waiting list यानी कि वेट करना पड़ेगा। लेकिन अब हम वेट नहीं कर सकते हैं, क्योंकि वैसे ही मैंने तीन साल वेट किए हैं और अभी भी एसएससी को कम नहीं है वो तीन साल, वो चाहती है हम और वेट करें, लेकिन अब हम सभी लोग वेट नहीं करने वाले हैं, अब ऐसा नहीं करने देंगे एसएससी को। यदि आप सभी लोगों का साथ मिलेगा, यदि आप सभी लोग एक साथ हो करके कुछ बड़ा करने की कोशिश करेंगे तो हंड्रेड परसेंट फ्रेंड्स हम सभी लोग मिल करके कुछ बड़ा कर सकते हैं और इस अन्याय को होते हुए नहीं सहन सक-, कर सकते हैं, यानी कि इस अन्याय को अब नहीं सहन करेंगे हम सभी लोग अगर एक साथ मिल जाएं। सेकंड लिस्ट आएगी ये तो कंफर्म है ही, लेकिन सेकंड लिस्ट आएगी ये कुछ लोग कह रहे हैं मार्च तक आएगी, तो क्या बताइए हमें कि जनवरी अभी चल रहा है और मार्च तक आएगी, तो क्या अभी भी हम महीने डेढ़ महीने इंतज़ार करें? तीन साल उसके कम नहीं है। तो हमें लगता है फ्रेंड्स ऐसा बिल्कुल नहीं, अब हम इंतज़ार नहीं कर सकते हैं, अब हम सभी को कदम उठाना होगा। और यही को फ्रेंड्स करते हुए रणवीर सिंह सर जी कहते हैं, यहाँ पर आप देखिए, इस भर्ती के फाइनल रिजल्ट में सभी मेडिकल पास आवेदकों का नाम शामिल नहीं होता है तो, और ऐसा ही हुआ, यानी कि इस आवेदन के में जो आवेदकों थे उन सभी का फाइनल रिजल्ट में नाम नहीं आया, क्योंकि जो आवेदक थे वह थे, देखो वैकेंसी ही साठ हज़ार थी तो वैकेंसी ही नहीं दिए तो आवेदक की क्या देंगे। और फिर लिखा उन्होंने तो हज़ारों युवा चौदह फरवरी, अब हज़ारों नहीं, अब जितने मेडिकल में फिट हुए हैं जिनका सिलेक्शन नहीं हुआ वह सभी चौदह फरवरी को जंतर मंतर पर अनिश्चित काल धरना प्रदर्शन करेंगे। और यह बात हंड्रेड परसेंट बिल्कुल सही है कि अब चौदह फरवरी को जंतर मंतर पर अनिश्चित काल धरना प्रदर्शन किया जाएगा। अनिश्चित काल धरना प्रदर्शन महाधरना प्रदर्शन होगा चौदह फरवरी को जंतर मंतर पर। तो गाइस I hope आप इस बात से सहमत होंगे, और यदि आप सहमत हैं तो आपसे मेरा हाथ जोड़कर विनम्र निवेदन है कि कृपया आप सभी लोग चौदह फरवरी को जंतर मंतर चलने की पूरी पूरी कोशिश कीजिएगा, क्योंकि यदि आप सभी लोग नहीं चलेंगे तो गाइस अब आगे क्या होगा ये नहीं कोई कह सकता है, क्योंकि फ्रेंड्स एसएससी हम सभी के साथ फ्रेंड्स न्याय नहीं बल्कि हम सभी के साथ ये फ्रेंड्स बहुत ही गलत कर रही है एसएससी। अब ऐसा नहीं करने देंगे हम सभी लोग, यदि आप सभी लोग एक साथ मिल जाएंगे। आपकी क्या राय है कि 14 फरवरी को जंतर मंतर पर अनिश्चित काल धरना प्रदर्शन किया जाए या फिर नहीं? देखिए यदि आप सभी लोग नहीं जाएंगे तो भी हमें कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि गाइस मुझे तो जाना है 14 फरवरी को जंतर मंतर पर अपने सभी स्टूडेंट्स के जो भविष्य के साथ खिलवाड़ हो रहा है उनको रोकने के लिए। यदि आप सभी लोग इस बात से सहमत हैं तो वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। और हाँ, ये एक बात और बता दें कि SSC GD constable 2018 के waiting list के बारे में कोई अपडेट्स आती है तो सबसे पहले सूचना आपको मिलेगी। आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में जो बेल बटन आएगा उसे प्रेस कर लीजिएगा ताकि तुरंत आपको सूचना मिल सके। और यदि आप सभी लोग हमारा साथ देंगे तो गाइस I hope आप सभी लोग साथ देने को तैयार भी होंगे। और यदि आप सभी लोग साथ देंगे तो 100% इसका हल ज़रूर निकलेगा। आप वीडियो नीचे कमेंट बॉक्स में यह राय ज़रूर दीजिएगा कि आप हमारे साथ हैं या फिर नहीं। यदि नहीं है तो भी मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि अगर आप नहीं जाएंगे तो भी मैं जाऊंगा, क्योंकि गाइस ये बहुत ही गलत कर रही है एसएससी। और आपको एक बात और बता दें कि इस वीडियो को इतना शेयर कर दीजिए ताकि हर स्टूडेंट तक यह वीडियो पहुंच सके, उन्हें भी पता चल सके कि 14 फरवरी को जंतर मंतर पर अनिश्चितकाल धरना प्रदर्शन करना है एसएससी के खिलाफ। ठीक है, उन्हें भी पता चल सके ताकि फ्रेंड्स हर स्टूडेंट्स तक यह वीडियो पहुंच सके और उन्हें भी पता चले कि अब एसएससी ऐसा नहीं करने वाली है, अब एसएससी को ऐसा नहीं करने देंगे यदि हम सभी लोग एक साथ हो जाएंगे, एक साथ मिलकर के कोई बड़ा कदम उठाने की कोशिश करेंगे। और बिल्कुल सही है कि सेकंड लिस्ट आएगी, बिल्कुल सही है सेकंड लिस्ट आएगी, लेकिन सेकंड लिस्ट का नाम क्या है? waiting list, यानी कि वेट करना पड़ेगा। लेकिन अब वेट नहीं करेंगे हम सभी लोग, अगर आप सभी लोग साथ देंगे तो वेट नहीं करना पड़ेगा, बहुत ही जल्द आ जाएगी सेकंड लिस्ट। जैसे ही इसके बारे में कोई अपडेट्स आती है सेकंड लिस्ट के बारे में, या फिर 14 फरवरी को जंतर मंतर अनिश्चित काल धरना प्रदर्शन आपको चलना है, हाँ चलना है बिल्कुल, और अगर कोई अपडेट्स आती है सेकंड लिस्ट के बारे में तो सूचना आपको तुरंत मिलेगी। आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में जो बेल बटन आएगा उसे प्रेस कर लीजिएगा ताकि तुरंत आपको सूचना मिल सके। ठीक है, और इस वीडियो को शेयर भी कर दीजिएगा ताकि हर स्टूडेंट्स तक यह वीडियो पहुंच सके। और यदि आप सभी लोग साथ देंगे तो वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर कीजिएगा। 14 फरवरी को जंतर मंतर पर चलने की क्या आपकी राय है, आप चलेंगे या फिर नहीं? वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करिएगा। यदि आप नहीं चलेंगे तो भी कोई दिक्कत नहीं है, एक जान अगर एक बंदा नहीं जाएगा तो भी दिक्कत नहीं है। लेकिन आपसे बता दें कि दोस्तों यदि आप नहीं जाएंगे तो एक एक करके बहुत हो जाता है, इसलिए आपसे विनम्र निवेदन है कि कृपया अपना समय निकाल करके, अपना बहुमूल्य समय निकाल करके आप अपने इस 14 फरवरी को जंतर मंतर पर जरूर चलने की कोशिश कीजिएगा, ताकि हर स्टूडेंट्स के साथ जो अन्याय हो रहा है उसको अब नहीं होने दिया जाएगा। अतः आपसे निवेदन है कि कृपया 14 फरवरी को जंतर मंतर पर चलने की कोशिश कीजिएगा। तो गाइस I hope आपको यह वीडियो अच्छी लगी होगी। यदि वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कर दें, साथ में इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दें ताकि हर स्टूडेंट्स तक यह वीडियो पहुंच सके, उन्हें भी पता चल सके कि अब आगे क्या करना है। एक बार फिर से बताएं कि सेकंड लिस्ट के बारे में कोई अपडेट्स आती है तो सूचना तुरंत आपको मिलेगी। आप चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में जो बेल बटन आएगा उसे प्रेस कर लीजिएगा ताकि तुरंत तुरंत आपको सूचना मिल सके। मिलते हैं दूसरे नए वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।